જે ઘોષણાપત્રની આપણે અહીં આગળથી વાત કરી છે, યશ પણ આપણી સાથે જોડાયેલા છે, જેમણે આપણને આ ઘોષણાપત્રની એક હાઇલાઇટ્સ ખાસ કરીને જણાવી હતી, મહત્વની વાતો આપણને જણાવી હતી. અને હવે આપણી સાથે વરિષ્ઠ પત્રકાર Harshvardhan Tripathi પણ જોડાઈ ગયા છે. Harshvardhan जी, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरीके से यहाँ पे कहा गया है कि ग्लोबल साउथ को इस G20 summit में इनके प्राधान्य दिया गया है, इस बात पे हमने देखा कि जो अफ्रीका साउथ अफ्रीकन यूनियन को भी यहाँ पे मेंबर बनाना बनता हुआ हमने देखा है। हमारी Bharat की प्रेसिडेंसी में ये जो चीज़ हुई है, किस तरीके से आप इसे देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ये हम सभी भारतवासियों के लिए बड़े गर्व का विषय है कि G20 summit Bharat में हो रहा है और वो भी एक ऐसे समय में हो रहा है जब दुनिया ढेर सारे कॉन्फ्लिक्ट्स में से है। मतलब जिसको कहते हैं ना कि किसी मुद्दे पर सहमति के स्वर नहीं दिख रहे थे, हर कोई एक दूसरे के खिलाफ बिना कोल्ड वॉर के कोल्ड वॉर जैसी स्थिति में था। और ऐसे में Bharat में प्रेसिडेंसी आती है और हम कमाल की बात यह है जिसको लेकर कहा जा रहा था कि शायद ही वो कंसेंसस बने, वो सहमति बनती है कि G20 का जो दिल्ली समिट है, इसका जो डिक्लेरेशन है यानी ज्वाइंट स्टेटमेंट जो है, उस पर सहमति बन गई है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि Bharat के नेतृत्व में Bharat का जो डिप्लोमेसी है उसकी वजह से दुनिया के वो सारे देश जो एक दूसरे के खिलाफ अलग अलग वजहों से एक तरह से कहें कि तलवार ताने खड़े हुए हैं, वो एक साथ बैठने को तैयार हैं। उनको लगता है कि यहां से बैठने का रास्ता एक निकल सकता है। जब हम ये कहते हैं, अभी जो खबर लक्ष्मण ने बताई वो बड़ी महत्वपूर्ण खबर है। अभी आपको ध्यान में होगा कि लंबे समय से जो Belt and Road Initiative China का है, वो बहुत ज्यादा मुश्किलें झेलनी पड़ रही थी। डेट ट्रैप में वो जो कंट्रीज हैं वो फंसी हुई हैं और Bharat क्या उसके विकल्प के तौर पर कुछ आ सकता है? ऐसे में जब Bharat, सऊदी अरब और अमेरिका का ऐसा कोई एक त्रिकोण बनता है तो वो दुनिया के लिए एक अलग तरह का एक परिदृश्य पैदा करता है, एक उम्मीद की रोशनी पैदा करता है। और जो सबसे बड़ी बात है जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बार बार कह रहे हैं कि हमें ह्यूमन सेंट्रिक अप्रोच के साथ आगे बढ़ना है, Bharat ने वो करके दिखाया है। और शायद यही वजह है कि इस जो पूरे आयोजन की थीम है वो वसुधैव कुटुंबकम का ही एक तरह से कहें कि अंग्रेजी अनुवाद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चाहे वो राष्ट्राध्यक्ष रहे हों या जो दुनिया की बड़ी संस्थाओं के लोग आए हैं, वो एक बात कह रहे हैं कि अब Bharat को उसका हक मिलना चाहिए। और जो सबसे बड़ी बात है, यूएनएससी की परमानेंट मेंबरशिप, हम उस दिशा में कुछ आगे बढ़े हैं। इकोनॉमिक पार्टनरशिप कई हो रही हैं, कई बाइलैटरल डील्स हैं, उसको डिटेल में जिसको कहें कि अलग अलग बात करेंगे तो वो बहुत लंबा समय जाएगा। लेकिन कुल मिलाकर अभी के लिहाज से दुनिया में जो लीडरशिप पोजीशन है उसमें Bharat ने अपनी स्थिति पहले से बहुत मजबूत की है। G20 उसका एक अहम पड़ाव साबित हो रहा है।
Harshvardhan ji, सबसे साथ में हमने ये भी चर्चा ज़रूर करनी चाहिए कि जिस प्रकार से एक लक्ष्य पहले से Bharat का रहा था कि समग्र विश्व को विकासशील देशों की आवाज़ सुननी पड़ेगी, जो अब तक नहीं होता था, लेकिन इस बार G20 के एक बड़े मंच पर हमने ये मजबूत आवाज़ सुनाई है सबको कि विकासशील देशों के बारे में भी सोचना पड़ेगा, उनके हितों को भी ध्यान में रख के चलना पड़ेगा। और साथ ही साथ जैसे अफ्रीका यूनियन के बारे में भी ये डेवलपमेंट हुआ है, जो पहले भी एक दो बार प्रयास हो चुका था, लेकिन आज Bharat की अगुवाई में ये सफलता मिली है, तो ये एक बहुत बड़ा जो है वो मिलेगा।
नहीं,
जी सर।
निश्चित तौर पर जब आज इसकी G20 की मीटिंग की जो फॉर्मल एक तरह से कहें कि शुरुआत हुई और उसमें जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उस प्रस्ताव को किया और जिस तरह से उन्होंने प्रस्ताव किया, चूंकि पहले से सहमति होती है, उसमें सब कुछ तय था, लेकिन उसके बावजूद उनका जो अपना एक तरीका है और जिस तरह से विदेश मंत्री doctor S Jaishankar African Union के जो प्रतिनिधि हैं उनको लेकर आए और फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनको गले लगाते हैं, ये एक जो समावेशी विश्व की बात है। और अफ्रीका को जिस तरह से कहें कि दरकिनार करने की कोशिश होती रही लंबे समय से, उसको सिर्फ और सिर्फ जो डेवलप्ड नेशन है उसको अपने लिए एक जो अलग अलग तरीके के जो खनिज उत्पाद हैं उनके लिए सिर्फ देखते हैं या सिर्फ मार्केट के तौर पर देखते हैं, उससे अलग हटकर Bharat ने जो कोशिश की, और ये कोशिश Bharat की कोई ग्लोबल साउथ की आवाज बनने की सिर्फ G20 की इस दिल्ली समिट से नहीं शुरू हुई। Bharat ने लगातार हर मंच पर यह कहा कि अगर ये जो जिसको हम कहते हैं ना, जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे यूनाइटेड नेशंस है, WHO है, WTO है, या जो ऐसे वर्ल्ड बैंक है, IMF है, इन सब में अगर बड़े सुधार नहीं किए गए, उन सुधारों का मतलब क्या है? उन सुधारों का मतलब यह है कि कुछ 5-7 बड़े देशों तक ही उनकी जो पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन है वो नहीं रह सकती। उसको आपको वर्ल्ड ऑर्डर जो तेजी से बदल रहा है और उसमें वो ग्लोबल साउथ की आवाज, यानी वो देश जिनको विकसित देश ये कहकर कि वो गरीब देश हैं, हम उनको ऐड देते हैं, उनकी नीतियां तय करते हैं, उनके यहाँ कुछ सप्लाई दे देते हैं, अब उससे आगे उनका नीतियों में क्रियान्वयन में कितना हिस्सा है, कितना वो तय करने वाले हैं। और ये बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार कह रहे हैं, एक तरह से कहें तो वो उसकी आवाज बन चुके हैं। G20 में अफ्रीकन यूनियन के आने के साथ ही, वो भी Bharat की प्रेसिडेंसी में, उस पर स्टैंपिंग हुई है और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व को एक तरह से फिर कहें विश्व मंच पर एक बार फिर से प्रतिष्ठा मिली है, Bharat की प्रतिष्ठा और बेहतर हुई है, बढ़ी हुई है।
जी Harshvardhan जी, आगे आपसे ये भी समझना चाहेंगे कि जिस तरीके से यहाँ पे जो घोषणा पत्र आया है उसमें जो बातें उल्लेख की गई है, जिसका जिक्र किया गया है, उसमें वैश्विक आतंकवाद का भी जिक्र 8 से 9 बार किया गया है। और इस जो घोषणा पत्र है उसके अंदर जो कहा गया है कि जो पीस की भी जो बात हुई है उसकी भी एक खासी तौर पर बात की हुई है। और जो यूक्रेन का उल्लेख भी यहाँ पे किया गया है। तो जो ये विश्व शांति का मामला है, जो Bharat के लिए आतंकवाद का जो मुद्दा है, उन सब के देखते हुए यहाँ भी Bharat को बड़ी सफलता मिलती हुई आप देख रहे हैं।
देखिए, Bharat तो हमेशा से कहता रहा कि देखिए इस्लामिक आतंकवाद बड़ी मुश्किल है और आतंकवाद किसी एक देश के लिए, किसी एक जगह के लिए, किसी एक रीजन के लिए नहीं होता है। अगर एक बार आतंकवाद को पांव पसारने का अवसर मिल गया तो वो पूरी दुनिया के लिए नुकसानदेह है। लेकिन एक समय तक चूंकि उन देशों को उसकी आंच नहीं मिलती थी, एक तरह से कहें कि वो ताप जो होता था वो आतंकवाद दूसरे हिस्से में होता है तो उनको लगता था कि नहीं ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। लेकिन जब उसकी चपेट में अमेरिका आ गया और अभी तो दुनिया के ज्यादातर विकसित देशों में, विशेष करके अगर हम कहें जो यूरोपीय यूनियन के देश हैं, जिन देशों को माना जाता था कि वो बहुत एडवांस सोसाइटी बना चुके हैं, वहां तो सब ओपन सोसाइटी है, वहां उन समस्याओं से वो बहुत आगे जा चुके हैं और वो कहते थे ये तो डेवलपिंग वर्ल्ड की समस्या है, या वो कहते थे ये दो देशों की समस्या है। आज आप ये भी देखिए कि आज Bharat के संदर्भ में कोई पाकिस्तान की बात नहीं करता है, कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई तुलना नहीं है। यहां तक हम इन पिछले 9-10 सालों में आ गए। अब जो बात थी कि दुनिया के किसी भी हिस्से से अगर आतंकवाद हो रहा है या दो देशों के बीच युद्ध की भी स्थिति है तो वो दुनिया के लिए ठीक नहीं है और उसके लिए हम सबको एक स्वर में बात करनी होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि चाइना किसी वक्त तो इस्लामिक आतंकवादियों के लिए यूनाइटेड नेशंस में वीटो पावर लगाए और दूसरी तरफ कहे कि नहीं नहीं हमें तो आतंकवाद खत्म करना है। उसके अपने देश में मुसलमानों पर अत्याचार करता है, उधर मुसलमानों पर ह्यूमन राइट्स की मुश्किलें खड़ी होती हैं, लेकिन दूसरी जगह वो जाकर कहे। और यही आईना यूरोपीय यूनियन और अमेरिका जैसे देशों को भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिखाया। इसके पहले भी इस पर सहमति बनी, अब G20 में इस पर सहमति बनना और ज्वाइंट डिक्लेरेशन अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और यहां देखिए एक बात और मैं कहूंगा, पहले से ही Bharat की जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है उसमें कई तरह की बात हो रही थी, तो ये भी कहा जा रहा था कि देखिए शी जिनपिंग नहीं आ रहे हैं, पुतिन नहीं आ रहे हैं। हालांकि पुतिन के ना आने की वजह यह थी कि चूंकि उनके ऊपर इंटरनेशनल वारंट है युद्ध होने की वजह से, इस वजह से वो नहीं आए, वो दूसरी जगहों पर भी नहीं गए, ब्रिक्स में भी नहीं गए। लेकिन शी जिनपिंग तो इस वजह से नहीं आए क्योंकि Bharat ने बहुत स्पष्ट तौर पर कहा कि हमारे आपके बीच द्विपक्षीय रिश्ते तभी ठीक हो सकते हैं जब सीमा पर सेनाएं अपने परमानेंट बेसेज की ओर चली जाए, और जब वो नहीं हुआ तो द्विपक्षीय वार्ता प्रधानमंत्री ने नहीं स्वीकार की। शी जिनपिंग के पास कुछ था नहीं बताने के लिए, इस बैठक में वो कुछ ऐसा कुछ ऐड करने की स्थिति में नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने प्रधानमंत्री को भेज दिया। और मुझे लगता है कि इसके बावजूद ये ज्वाइंट डिक्लेरेशन बनना, उस पर सहमति बनना, ये Bharat की बहुत बड़ी सफलता है। और जिसको हम कहें ना कि लीडरशिप लीडरशिप पोजीशन में आप कैसे आते हैं, तो आप एजेंडा ड्राइव कर रहे हैं, आप सहमति कर रहे हैं, और दुनिया को लगता है कि जो प्रैक्टिस करते हैं और जो प्रीच करते हैं, भाषण देने में और कहने में, कथनी करनी में कोई फर्क नहीं है, वो Bharat के साथ दिख रहा है।
આપણે ચર્ચા કરી રહ્યા છીએ. આપણી સાથે વરિષ્ઠ પત્રકાર Harshvardhan Tripathi પણ જોડાયેલા છે. Harshvardhan जी, ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। और हम चर्चा कर रहे थे, मैं ग्लोबल लीडरशिप में जो Bharat की पोजीशनिंग है, अब एक सवाल आप पर ये लेकर आना चाह रहा था। आप देखिए, अजय बंगा साहब वर्ल्ड बैंक, यूके के प्रधानमंत्री देखिए आप Rishi Sunak जी, और अभी तो चर्चाएं भी चल रही है अमेरिका में, जो विवेक रामास्वामी हैं वो भी काफ़ी अच्छी <laughs> बातें चल रही हैं उनके ऊपर भी। तो एक तरीके से ये जो 10 साल 2021 से शुरू हुए हैं, आप देखें तो ये Bharat के हैं, ऐसा तो स्पष्ट रूप से लग रहा है। और जिस तरह से मेज़बानी की है इस बार G20 की Bharat ने, ये भी देखने को बन रही है। Harshvardhan जी।
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए, एक तो ये कि हम लोगों को सबको खुश होना, गर्व आना, ये बड़ा स्वाभाविक है, क्योंकि अगर कोई भारतवंशी है, कोई हिंदू है तो बहुत स्वाभाविक है।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन एक बात हमें जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि ये जो सारे लोग हैं, ये कोई ऐसा नहीं है कि कहीं मतलब किसी जगह से इनको प्लेसमेंट नहीं कराया गया है।
जी,
इन लोगों ने अर्न किया है, ये बहुत लंबे समय तक अपनी जो फील्ड में स्पेशलाइज्ड फील्ड है उसमें काम करते हुए बहुत इन्होंने खुद को साबित किया, बार बार इन्होंने जहां जो जिम्मेदारी मिली उसको बहुत अच्छे से निभाया और वहां तक पहुंचे।
बिल्कुल बिल्कुल
Rishi Sunak के संदर्भ में एक बात जरूर मैं कहूंगा कि ब्रिटेन के लोगों को बड़ी हिचकिचाहट थी एक समय तक, और दो प्रधानमंत्रियों को ट्राई करने के बाद जब उनको लगा कि अब नई स्थिति है कोई संभालने की, तब Rishi Sunak की बारी आई। ऐसा नहीं है कि Rishi Sunak को कोई आम चुनाव में सीधे चुन लिया गया था। और जो सबसे बड़ी बात कि जब हम Bharat के साथ इनके रिश्तों की बात करते हैं तो हम इनके मूल के हिसाब से बात करते हैं।
बिल्कुल
जब जिसको हम कहते हैं कि Rishi Sunak बात करते हैं तो वो हिंदू के तौर पर निश्चित तौर पर उसको उन्होंने गर्व है और वो बार बार वो कहते हैं, लेकिन वो अपने देश के हितों का ख्याल रखते हैं। उन्होंने कहा कि हम free trade agreement में तभी Bharat के साथ जाएंगे जब हमारे अपने हित पूरे हो जाएंगे। और ये अच्छा भी है, मुझे लगता है कि ये बहुत बेस्ट पोजीशनिंग है कि जहां भी भारतीय हैं दुनिया के किसी भी हिस्से में, वो उस पोजीशन के लिहाज से काम करते हैं। लेकिन ये तो जरूर है क्योंकि वो भारतवंशी हैं, हिंदू है, तो बहुत सी चीजें आपकी इस वजह से भी ठीक हो जाती है। एक जिसको कहते हैं ना कि इमोशनल कनेक्ट होता है, कई बार आप जो अड़ने की एक स्थिति आती है कि आप एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, तो वो स्थिति नहीं आती है। और इन सब वजहों से Bharat का प्रभाव तो निश्चित तौर पर बढ़ रहा है। और मैं तो कहूंगा कि दशक क्यों, ये जो शताब्दी है ये निश्चित तौर पर अब इधर आने वाली है, और जिसको हम कहते हैं कि Bharat की तरफ पूरी दुनिया देख रही है।
चाहे IMF की जो फॉर्मर चेयरपर्सन थी क्रिस्टीना लगार्डे, उनका स्टेटमेंट हो कि जब दुनिया अंधकारमय है तो उसमें चमकता तारा यही है, या जो अभी IMF chairperson है उनका भी यही कहना है कि सहमति बनाने वाला देश है और जो दुनिया की अर्थव्यवस्था बहुत खराब स्थिति है उसमें अपने कांधे पर Bharat लेकर उसको आगे चल रहा है। हम सिर्फ जिसको कहते हैं ना कि सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था ही नहीं है, हम अपने साथ जो इस तरह के दूसरे देश हैं जिसको बार बार ग्लोबल साउथ के नाम से कहा जाता है, उन सब के एस्पिरेशंस को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं और ये ज्यादा महत्वपूर्ण है।
ઓકે, તો આ એક જે આપણે અહીંયા આગળથી ખાસ વાત કરી છે, આ મહત્વની ચર્ચા આપણે હર્ષવર્ધનજી સાથે કરી છે. Harshvardhan जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े और हमारे साथ इस चर्चा में भाग लिया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।